जय श्री कृष्ण भक्तों जन्माष्टमी पर अगर आप सबने यह उपाय कर लिया तो मैं भगवान श्री कृष्ण की सौगंद खाता हूँ आपके घर से गरीबी दूर भाग जाएगी आप दस दिनों में रातों राधधनी हो जाएगे मैं राधारानी की सौगंद खाता हूँ इस वीडियो को अंत तक देखें आपका भाग्य ना बदल जाये तो हमें बताना लेकिन वीडियो पूरा ही देखना है एक लाइक जरूर करें अगर आप भगवान कृष्ण से प्यार करते हैं राधारानी से प्यार करते हैं तो एक लाइक तो जरूर ही करना जन्माश्टमी बार बार नहीं आती साल में एक बार 365 दिन में एक बार ही आती है तो दिल से उपाय करें इस उपाय को बेमन से मत करना कमेंट बॉक्स में लिखे राधे राधे जैश्री कृष्ण ये उपाय नहीं आपकी बंद किस्मत की चावी है और इस चावी को आपको हासिल करना है दोस्तो पंचांग के अनुसार इस साल भादरपद माह के कृष्ण पक्ष की अश्टमी तिथी की शुरुआत 26 अगस्त की राध 3.49 मिनट पर होगी 27 अगस्त राध 2.19 मिनट पर इसका समापन होगा ऐसे में 26 अगस्त 2024 के दिन कृष्ण जन्माश्टमी का व्रत रखा जाएगा हर साल भादरपद मास के कृष्ण पक्ष की अश्टमी तिथी को कृष्ण जन्माश्टमी के रूप में मनाया जाता है द्वापर में श्री कृष्ण परम पुरुशोत्तम भगवान का जन्म भादरपद की अश्टमी तिथी रोहिनी नक्षत्र और चंद्रमा व्रिशभराशी में मध्य रात्री में हुआ उनके जन्म लेते ही दिशाय स्वच्छ वप्रसन एवं समस्त प्रिथवी मंगलमय हो गई थी विश्णू के अवतार श्री कृष्ण के प्रकट होते ही जेल की कोठरी में प्रकाश फैल गया कृष्ण के प्रकट्य से स्वर्ग में देवताओं की धून दुबिया अपने आपबज उठी तथा सिध्ध और चारण भगवान के मंगलमय गुणों की स्तुति करने लगे दोस्तों जन्माष्टमी व्रत का महत्व शास्त्रों में जन्माष्टमी के व्रत को एक हजार एकादशी व्रत के समान माना गया है सौ बार गंगासनान करने का जो पूर्णे मिलता है मात्र जन्माष्टमी का व्रत करने से प्राप्थ हो जाता है जाप का अनन्त गुनाफल देने वाला जनमाश्टमी की दिन ध्यान जाप और रात्री जागरण का विशेश महत्व है इसलिए जनमाश्टमी की रात में जागरण करके भगवान के भजन कीर्थन करने चाहिए इभविश्य पुराण में इस वरत के संदर्भ में उलेख है कि जिस घर में यह देव का वरत किया जाता है वहां अकाल, मृत्यू, गर्भपात, किसी भी माँ के बच्चे गर्भ में नहीं मरते, गर्भ ठहरता है वैधव्य दुर्भाग्य तथा कलहा नहीं होती जो एक बार भी इस वरत को करता है, उसे श्री कृष्ण का आशीरवात प्राप्थ होता है वो प्राणी संसार के सभी सुखों को भोग कर विश्नु लोक में निवास करता है जन्माष्टमी पूजन विधी हिंदु धर्म में भगवान श्री कृष्ण की पूजा सभी संकटों से निकाल कर सुख, सम्रिध्धि और स्वभाग्य का वर्दान देने वाली मानी गई है जन्माष्टमी के दिन प्रातह जल्दी उठकर स्नान आदी से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारन करें इसके बाद पूर्विया उत्तर की ओर मुख्य करके व्रत का संकल्प ले अगर नौर्थ इस्ट में भगवान कृष्ण को लगाया जाए तो आप अपने जीवन में धर्म युद्ध में खड़े हैं कर्मक्षेत्र में खड़े हैं तो वहां आपकी जीत सुनिश्चित है और आपकी जितनी भी परेशानिया हैं उन्हें कानहा दूर कर देते हैं माता देवकी और भगवान श्री कृष्ण की मूर्ती या चित्रपालने में स्थापित करें पूजन में देवकी वासुदेव, बलदेव, नंद, यशोदा आदी देवताओं के नाम जपें रात्री में बारह बजे के बाद श्री कृष्ण का जन्मोत्सव मनाएं दोस्तों जन्माष्टमी पर कानहा को पीले चंदन या फिर केसर का तिलक जरूर लगाएं साथ ही साथ उन्हें मोर का मुकुट और बांसुरी जरूर अर्पित करें लड्डू गोपाल को पंचामृत से अभिशेक कराकर भगवान को नए वस्त्र अर्पित करें एवं जूला जुलाएं तुलसी डाल कर माखन मिश्री वधनिये की पंजीरी का भोग लगाएं ततपश्चात आरती करके प्रसाद को वित्रित करें दोस्तों कृष्ण जन्माष्टमी कब है पंचांग के अनुसार इस साल भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अश्टमी तिथी की शुरुवात 26 अगस्त की रात 3.49 मिनट पर होगी 27 अगस्त रात 2.19 मिनट पर इसका समापन होगा ऐसे में 26 अगस्त दो हजार चौबीस के दिन कृष्ण जन्माष्टमी का वरत रखा जाएगा कृष्ण जन्माष्टमी की पूजा मध्य रात्री की जाती है इसलिए इस साल भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव 26 अगस्त 2024 सोमवार को मनाया जाएगा दोस्तों चलिए जानते हैं जन्माश्टमी पर श्री कृष्ण की जन्म कथा दोस्तों जन्माश्टमी की यह कथा चुपके से भी सुनने से समस्त तकलीफें बीमारियां सब समाप्थ हो जाती हैं पित्रदोश, मंगलदोश, कालसर्पदोश, शनिदोश तुरंत ठीक हो जाते हैं आईए सुनते हैं जन्माश्टमी की कथा दोस्तों पौराणिक कथाओं के अनुसार भाद्रपद महाकृष्ण पक्ष की अश्टमी तिथी को भगवान कृष्ण ने माता देवकी की आठवीन संतान के रूप में जन्म लिया था कृष्ण जी का जन्म मतुरा में कंस के कारागार में हुआ था माता देवकी राजा कंस की बहन थी कंस को सत्ता का लालच था उसने अपने पिता राजा उग्रसेन की राजगदी छीन कर उन्हें जेल में बंद कर दिया था और स्वयम को मतुरा का राजा घोशित कर दिया था राजा कंस अपनी बेहन देवकी से बहुत प्रेम करते थे उन्होंने अपनी बेहन का विवाह वासुदेव से कराया था लेकिन जब वह मा देवकी को विदा कर रहा था तभी एक आकाशवानी हुई कि देवकी का आठवा पुत्र कंस की मौत का कारण बनेगा ये सुनकर कंस डर गया उसने तुरंत अपनी बेहन और उनके पती वासुदेव को जेल में बंद कर दिया उनके आसपास सैनिकों की खड़ी पहरेदारी लगा दी कंस अपनी मौत के डर से देवकी और वासुदेव के साथ संतानों को मार चुका था कृष्ण जी का जन्म इसके बाद भाद्रपद महा कृष्ण पक्ष की अश्टमी तिथि को रोहिनी नक्षत्र अंधेरी रात में भगवान कृष्ण ने देवकी की आठवी संतान के रूप में जन्म लिया श्री कृष्ण के जन्म लेते ही कोठरी प्रकाशमय हो गई आकाश वानी हुई कि विश्णु जी ने कृष्ण जी के अवतार में देवकी के कोख में जन्म लिया है उन्हें गोकुल में बाबा नंद के पास छोड़ाए और उनके घर एक कन्या जन्मी है उसे मथुरा लाकर कंस को सौप दे कानहा चले गोकुल धाम आकाश वानी सुनते ही वासुदेव के हाथों की हद खड़ी खुल गई सभी पहरेदार सोने लगे कानहा को एक टोकरी में बाल गोपाल को रखकर सिर पर रख लिया और गोकुल की ओर चल पड़े कानहा को गोकुल धाम ले जाने में वासुदेव को कई मुसीबतों का सामना करना पढ़ा यमुना नदी कृष्ण जी के चरणों को स्पर्ष करने के लिए उफान पर आ गई लेकिन चरण स्पर्ष के बाद वो फिर से शांत पढ़ गई वो कानहा को बाबानंद के पास छोड़ाए और गोकुल से कन्या को लेकर वापस लोटाए जेल अपने आप बंध हो गया और उनके हाथों में हत्कडियां लग गई कन्या के रोने की आवाज सुनते ही सभी पहरेदार उठ गए कन्स बंधी ग्रहाया वो कन्या को देव की और वासुदेव की आठवीं कन्या समझ उसे मारने चला लेकिन वो आकाश में उड़ गई और फिर से आकाश वानी हुई कि कन्स को मारने वाला अब इस दुनिया में पैदा हो चुका है बाबा नंद और उनकी पत्नी मा यशोदा ने कृष्ण जी का पालन पोशन किया राजा कन्स ने कृष्ण जी का पता लगा कर उन्हें मारने की खूब कोशिश की लेकिन कन्स की सारी कोशिशों विफल हुई और कृष्ण जी को कोई मार नहीं सका अंत में श्री कृष्ण ने कंस का वध किया राजा उग्रसेन को फिर मथुरा की राजगदी सौंप दी इस तरह से जन्माष्टमी की व्रत कथा पूरी हुई दोस्तों आगे बढ़ने से पहले कमेंट बॉक्स में अपनी राशी भी डाल दीजेगा यदि हमारे पास कोई उपाय होगा तो वो आकर हम आपके कमेंट के रिपलाई में बता देंगे दोस्तों जन्माष्टमी पर भूल कर भी ना करें ये गलतियां तुलसी को लेकर ना करें जन्माश्टमी से पहले आप तुलसी तोड़कर रख लें। बिना तुलसी के जन्माश्टमी का पर्व अधूरा है। भगवान कृष्ण किसी भी ऐसे भोग को स्विकार नहीं करते जिसमें तुलसी पत्र ना पड़ा हो। ऐसा भोग पाप के समान होता है। जहरीला माना जा तामसिक भोजन जन्माश्टमी के दिन तामसिक भोजन वर्जित माना जाता है। ऐसे में इस दिन मांस, मदिरा, प्याज और लहसुन नहीं खाना चाहिए। इस दिन गलती से भी लहसुन प्याज का खाना कभी मत बनाना क्योंकि राहु केतु के कारण ही लहसुन प्याज की बचना चाहिए। एक बार भगवान कृष्ण के भक्त ने एक व्यक्ति का अपमान कर दिया था। उसी क्षण भगवान कृष्ण ने अपने भक्त को श्राब दिया था। इसलिए किसी का भी अपमान ना करें। फल वगेरह मिठाई अवश्य खिलाएं। जन्माश्टमी के दिन केवल सातविक खाना खाएं। जन्माश्टमी वरत में दूध और दही जरूरी हैं। वरत के दौरान ताजे फलों के शेख लसी, छाच या दूध का मजा ले सकते हैं। नारियल पानी पी सकते हैं। फ्रषण सदा पीपल के व्रिक्ष में रहते हैं। इससे वो प्रसन्न जल्दी होते हैं। दोस्तों जन्माश्टमी के दिन ब्रह्मचर्य का पालन करना अनिवारे होता है। इस दिन पूरे पवित्र मन तन से भगवान की पूजा करनी चाहिए। कम से कम इस दिन पतनी से द दूर रहते और संयम और नियम का पालन करते हैं तो उन्हें एक सुशील और सुन्दर पुत्र की प्राप्ति होती है। ऐसे बालक का मुख भगवान कृष्ण की तरह होता है। और शरीर भगवान कृष्ण की तरह कोमल होता है। अमाल हो जाएंगे। आपके घर में राधारानी की कृपा बरसेगी, माता लक्ष्मी की कृपा बरसेगी। दोस्तों, श्री कृष्ण मंत्र ओम क्लीम कृष्णाय नमः। वो भक्त की पुकार अवश्य सुनते हैं। कम से कम इसका जाप 21 बार अवश्य करें या 108 बार भी आप कर सकते हैं। बहुत ही शुब माना जाता है। दोस्तों, जन्माष्टमी पर जो स्त्री भगवान लड्डू गोपाल को जूला जूलाती है, उसे अनंतकाल तक बांचपन का सामना नहीं करना पड़ता है। भगवान लड्डू गोपाल की कृपा से ऐसी स्त्री को सुंदर पुत्र की प्राप्ती होती है। दोस्तों, जन्माष्टमी पर मोर पंक अवश्य लाएं और मंदिर में स्थापित करें। भगवान कृष्ण की बंसी जन्माष्टमी पर अवश्य लेकर आए। अगर आप भगवान कृष्ण को उपहार में कभी मत देना। इससे घर की लक्ष्मी रूष्ट हो सकती है। जन्माष्टमी पर सोने, चांदी, तांबा, पीतल की खरीददारी कर सकते हैं। शुभ माना जाता है जन्माष्टमी पर पालना अवश्य लेकर आना। इसमें लड्डू गो अगवते वासुदेवाय नम मंत्र का जाप करें। ऐसा करने से सभी समस्याइं दूर हो जाएंगी। माता तुलसी आपके घर को धन धान्य से भर देंगी। जन्माष्टमी के दिन भोग में मक्षन के साथ तुलसी दल जरूर डालें और वो भगवान कृष्ण को अर्पित करें। दोस्तों जन्माष्टमी के शुभवसर पर करें। नमक का विशेश उपाय दोस्तों मैं ईश्वर की सौगंध खाता हूँ। नमक का ये उपाय करने से आपके समस्त पाप नश्ट हो जाएंगे। गरी भी दूर हो जाएगी। आपकी नौकरी लग जाएगी। संता पान कृष्ण का विशेश आशीरवाद मिलेगा। आईए जानते हैं नमक का विशेश उपाय। दोस्तों उपाय है एक नमक का पैकेट। 50 ग्राम सूखी लाल मिर्च, 500 ग्राम चावल, 100 ग्राम उढद की दाल, 200 ग्राम आटा। और 11 रूपे की दक्षणा तथा एक पानी क बोतल और 5 रूपे के काले तिल बस इतनी सी सामगरी एक थैली में एकत्रित कर ले। दोस्तों उसके बाद किसी भी गरीब, बुजर्ग या गरीब महिला को चुपके से दान दे दे और पीछे मुड करना देखे, घर को वापस चले आए। दोस्तों आप यकीन मानो गुरू आपको बता रहे हैं, यह उपाय जनमाश्टमी के दिन जरूर करें। दोस्तों आप भी यह मौका हाथों से मत जाने देना। पकवान बनाये जाते हैं और भगवान श्री कृष्ण जी को समर्पित किये जाते हैं। तो अगर आप 56 भोग समर्पित करते हैं तो इससे अच्छा तो कुछ है ही नहीं। 56 भोग हो सके तो आप जरूर समर्पित करें। लेकिन अगर आपके पास इतना समय और समर्थे नही जिससे कि हमारे कृष्ण भगवान हमारे लड़ू गुपाल प्रसन्न हो जाए। ताकि उन्हें चपन भोग जितना ही आनंद प्राप्थ हो। अब हम जानेंगे कि वो कौन सी साथ चीजे हैं जो चपन भोग के समान ही भगवान श्री कृष्ण जी को प्रिय है। अगर हम वो साथ चीजे भगवान कृष्ण जी को भोग स्वरूप समर्पित करते हैं, तो हमें 56 भोग के समान ही फल प्राप्त होता है। सबसे पहले तो जन्माश्टमी के दिन जब आप लड़ू गोपाल जी को भोग समर्पित करें, तो कोशिश करें कि आप अपने घर पे बनी हुई चीजों का भोग समर्पित करें, बाहर की मिलावटी चीजों से बचने की कोशिश करें, और लड़ू गोपाल जी को जो चीज स गोपाल जी के लिए मखन बना लीजिए तो देखिए यहां पर मैंने मखन बना लिया है और मखन में मिश्री डाल कर अब हम लड़ू गोपाल जी को माखन मिश्री का भोग समर्पित करेंगे तो पहले नंबर पर तो माखन मिश्री है दूसरे नंबर पर फिर हम मेवे का भोग समर्पित करेंगे आप मेवा पाक बना सकते हैं मेवे की बर्फी बना सकते हैं या जो पांच तरह के मेवे साथ तरह के मेवे इकठे करके लड्डू को पाल जी को भोग स्वरूप समर्पित कर सकते हैं जन्माष्टमी को आप मेवे का भोग जरूर समर्पित करें भगवान श् श्री कृष्णी जी को अतिप्रिय होता है और धनिया पंजीरी के भोग के बिना जन्माष्टमी के व्रत का पारण नहीं किया जाता है तो धनिया पंजीरी का आप भोग जरूर समर्पित करें। जन्माष्टमी के दिन जन्माष्टमी जो है वो भगवान श्री कृष्णी का जन्म दिवस है इस दिन भगवान श्री कृष्णी का जन्म होता है तो आप शहद उनको जरूर से जरूर समर्पित करें। उसके साथ ही भगवान श्री कृष्णी को खीरा अतिप्रिय है तो जन् भोग भगवान को समर्पित करेंगे, उसमें आप तुलसी जरूर रखें। नहीं बना पा रहे हैं, तो ये साथ भोग हैं, जो आप बहुत आसानी से घर पर बना सकते हैं, और जिनके भोग से भगवान श्री कृष्ण जी अतिप्रसन्न हो जाते हैं, तो इस जन्म आश्टमी आप भी ये साथों भोग भगवान श्री कृष्ण जी को आपने लड़ू में दे दूँगा, उन्हें भी आप एक बार जरूर देखना। अब जानते हैं, जन्माश्टमी पर वो ऐसा कौन सा फल है, जिसे व्रत में खाने से व्रत तूट जाता है, खंडित हो जाता है, आईए जानते हैं। जन्माश्टमी के व्रत में व्रत रखने वाले व्यक्ती को नाशपाती का सेवन नहीं करना चाहिए। इस फल का नाम नाश यानी नाश करने वाला होता है। इसे आप किसी और दिन खा सकते हैं, लेकिन व्रत में कभी न खाएं, भगवान कृष्ण को ये फल कभी अर्पित न करें, इससे आपका व्रत भंग हो सकता है। दोस्तों गाय को नहीं सताना चाहिए। भगवान कृष्ण गाय को अधिक प्रेम करते हैं। मान्यता है कि जन्माश्टमी के दिन गाय के मस्तक पर हाथ लगाने पर या चूमने पर व्यक्ति को कई हजार गुनापुन्य की प्रा इस दिन तुलसी के पत्ते तोड़ना शुब नहीं माना जाता। आप तुलसी के पत्ते पहले ही तोड़ कर रख ले। दोस्तों आप जानते हैं जन्माष्टमी पर श्री कृष्ण की प्रिय साथ ऐसी चीज हैं। जन्माष्टमी की दिन घर में खरीद करके लाना चाहिए। जिससे हमारी अध्यात्मे कुन्नती हो। हमारा घर धन धानने से परिपूर्ण बना रहे। जिस प्रकार तेरस तिथी को धन तेरस तिथी होती है। उस दिन बहुत सारी चीजों को घर में लाकर के रखने से हमारे घर में धन दौलत की बरकत होती है। आपने देखा होगा जो धन तेरस है इस दिन धनिये का बहुत ही ज्यादा महत्व होता है। धन तेरस तिथी दिन जो भी व्यक्ति अपने घर में धनिया खरीद करके लाते हैं और धनिये का छिड़काव पूरे घर में करते हैं या फिर श्रीक्रिष्न जन्माष्टमी के दिन भी कुछ ऐसी वस्तु है जिन्हें घर में लाकर के खाया जाता है। अब भी अगर भगवां श्रीक्रिष्न को मानते हैं भगवां श्रीक्रिष्न के प्रती थोड़ी भी आस्था है तो comment बॉक्स में जैश्रीक्रिष्न सदा सहय करें, जरूर लिखना और हाँ वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने हमारी वीडियो को लायक नही नहीं आएगी तो इस जानकारी को किसी पैन कौपी में नोट करके लिख लेना, बाद में चलकर के यह जानकारी आपको आगे काम आएगी। तो श्री कृष्ण जन्माष्टमी के दिन कौन सी ऐसी चीज है जिसे घर में लाकर के रखना चाहिए, जिससे भगवान श्री कृष्ण की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। भगवान श्री कृष्ण को संसार के धन का धनपती कहा जाता है। यह मित्रों जो धन देने का अधिकार केवल लक्ष्मी माता को है। लेकिन किसके भाग्य में किसे कितना धन देना है। यह अधिकार भगवान श्री विश्नुजी को है और विश्नुजी भगवान श्री भगवान श्री क्रिश्न आज भी जागृत अवस्था में आपने देखा होगा पुरी में भगवान श्री क्रिश्न का तो इस वीडियो को द्यान से देखे श्री कृष्ण जन्माष्टमी के दिन यह चीज आप अपने घर में अवश्य लाइए। तो आपको लाना क्या है? पहली वस्तु है मित्रों। वह है शहद जी। हाँ यह जो शहद है यह भगवान श्री कृष्ण को अत्यांत प्रिय है। ध्यान से सुनिये। भगवान श्री कृष्ण को अत्यांत प्रिय है। शहद जो है देवी देवताओं को भोग के रूप में यह आपने देखा होगा, यह जो शहद है, यह वास्तु दोश को भी दूर करता है, भगवान श्री कृष्ण को वास्तु का जनक माना जाता है, जहां पर भगवान श्री कृष्ण की बाल अवस्था रूप की मूर्ती रखी जाए, जिसे हम बाल श्री कृष्ण बोल सकते हैं, या फिर इस प्रकार के छोटे कृष्ण बोल सकते हैं या फिर बाल गोपाल बोल सकते हैं तो जहां पर बाल गोपाल की मूर्ती हो इस प्रकार के मूर्ती को अगर शहद से सनान करा दिया जाए ध्यान से सुनिये इस प्रकार की मूर्ती को शहद से अगर भगवान को सनान करा दिया जाए, अभिशेक करा दिया जाए, और इस शहद को अगर कोई भी व्यक्ति थोड़ा थोड़ा खाना शुरू कर देते हैं, या फिर इस शहद का चीटा अपने घर में मारते हैं, तो यह घर के वास्तु उस दोश का भी भगवान श्री कृष्ण निवारन करते हैं, इस प्रकार के दोशों से भगवान श्री कृष्ण उसे बचाते हैं, और जिस स्थान पर भगवान श्री कृष्ण को शहद से नहलाया जाता हो, वह स्थान वह घर तीर्थों के समान हो जाता है, वह घर पवित् आपके जीवन में तरह तरह के सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। दूसरी वस्तु के बारे में बता रहा हूँ। आपके जीवन में बता रहा हूँ। गर जीवन में बता रहा हूँ। अगर इस पानी के छीटे घर में मारेंगे तो आपके घर में जितने भी वास्तुदोश है वह समाप्त हो जाएंगे क्योंकि मोरपंख को वास्तुदोश समाप्त करने वाला कहा जाता है। आप चौथी वस्तु बता रहा हूँ जिसे श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर अवश्य ही लाना चाहिए तो हमारे धर्म शास्तुदोश में भी बोला जाता है जो चौथी वस्तुदोश में भी बोला जाता है कि कोई भी व्यक्ति अगर कदंब के फूल भगवान श्री कदंब के व्रिक्ष पर बैठ करके बांसुरी बजाए है कदंब के व्रिक्ष को बहुत ही उत्तम व्रिक्ष माना जाता है चाहते तो भगवान श्री कृष्ण पीपल के व्रिक्ष पर बैठ करके बांसुरी बजा सकते थे लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया क्योंकि कदंब व्रिक्ष को भगवान श्री कृष्ण आशीरवात प्राप्त है। व्रिक्ष को भगवान श्री कृष्ण का ही स्वरूप है। व्रिक्ष को भगवान श्री कृष्ण के जो भगवान श्री कृष्ण के जो छोटे स्वरूप है। इसे बाजार से खरीदेंगे, जो बाल गुपाल लाएंगे, इसे डेली जो है, गंगा जल में थोड़ा सा स्नान करा देना है, फिर सादे पानी से स्नान करा देना। और इसके बाद इस प्रकार से ये जो पानी है, इसके छीटे पूरे घर में मारना है, तो आपके घर में नकारात्मक शक्तियां समाप्थ हो जाएगी। आपके घर में किसी ने तंत्रबाधा बुरी नजर बुरी शक्तियां डाली है, वह समाप्थ हो जाएगी। जो लोग हैं, उनसे ज्यादा धनवान बनना शुरू हो जाएगे, उनसे जल्दी तरक्की पाना शुरू कर देंगे। यदि तुलसी की जड़ के साथ यह उपाय किया जाए, तो महीने भर में व्यक्ति करोडपती हो जाता है। लेकिन जन्माष्टमी के दिन ही करना है, आईए, जानते हैं। तुलसी के हर पत्ते में साक्षाद भगवान श्री विश्नु का वास समझा जाता है। इस धरा पर जो भी देवता मानव रूप में वित्रित हुए, उनमें से हर एक ने माता तुलसी की पूजा जरूर की है। जिस घर में इसका वास होता है, वहाँ आध्यात्मिक उन्नती के साथ सुख, शान्ती और आर्थिक सम्रिद्धि स्वता ही आती है। प्रति दिन सुभह तुलसी के दर्शन करने मात्र से आप देखेंगे कि आपका पूरा दिन अच्छे से गुजरता है। जब भी आप सोकर सुभह उठे, तब आप अपने चेहरे को देखने के बजाए, तुलसी के पौधे को जरूर देख ले। सुभह शाम तुलसी की पूजा करने से हर पाप नश्ट हो जाता है। तुलसी के पौधे में लगी मिट्टी में समस्त तीर्थों का वाज समझा जाता है। दोस्तों वास्तु शास्त्र में कहा जाता है कि जिस घर में तुलसी का पौधा लगा हो, उस घर में कभी भी किसी भी तरह के रोग नहीं आते। और अगर इसे सही दिशा में रखा जाए और नित्य इसका पूजन किया जाए तो उस घर में वास्तुदोश उत्पन्न नहीं होता। और यह भी समझा जाता है कि घर में किसी भी तरह की बढ़ी अनहोनी होने से पहले तुलसी का पौधा उस बला को अपने उपर लेता है और आपको माता की तरह सुरक्षा प्रदान करता है। खुद बलिदान देकर हम सभी की रक्षा करता है इसलिए हमें अपने घर में तुलसी का पौधा जरूर लगाना चाहिए खुद दोस्तों तुलसी हर हिंदू के घर में आंगन में जरूर होती है आप इसे रोज देखते होंगे परन्तु हम दावे के साथ कह सकते हैं तुलसी से मिलने वाले इन फायदों के बारे में आप शायद ही जानते होंगे इसके ऐसे जबरदस्त कारगर उपाय हम आज की वीडियो में बताने जा रहे हैं जो शायद ही किसी से आपने सुने होंगे और तुलसी के इन उपायों को करने से आपकी किसमत बदल जाएगी दोस्तों, आपकी हर समस्या का तोड़ हर मंतर तंतर की गांठ तुलसी के माध्यम से निकाल सकते हैं फिर वह धन की कमी हो, नजर बाधा हो, शादी में आ रहे अर्चने हो, ग्रहदोश हो, कोई बिमारी हो, हर मर्ज की दवा है तुलसी दोस्तों माना जाता है कि अगर कोई व्यक्ती लगातार एक महीने तक बजरंग बली को तुलसी के पत्ते लड़ू के साथ साथ या फिर किसी मिष्ठान के साथ चढ़ा दे, उसकी कोई भी मनोकामना हो, जरूर पूर्ण हो जाती है तुलसी की मंजरी उतारने से चल रही समस्याएं ततकाल दूर हो जाती है कई लोग कर्जे के बोज से परेशान हो जाते हैं कुछ लोगों के बच्चों की शादी होने में अडचने आती हैं, तो तुलसी की मंजरी उतारने से उनके जीवन में चल रही सभी समस्याएं तुरंत ही दूर हो जाती है जिस व्यक्ति के जीवन में समस्या है, उसे ही मंजूरी उतारने के लिए बोले तुलसी के पौधे में अनेक चमतकारी गुण पाये जाते हैं इसकी जड़ की थोड़ी सी मिट्टी, तुलसी के गिरे हुए सूखे पत्ते और थोड़ी सी मंजरी इन तीनों को नहाने के पानी में डालकर आप स्नान करते हैं तो आपके जीवन में लगे सारे दोश समाप्त हो जाते हैं ऐसे दोश रहित व्यक्ति जीवन में आगे बढ़ते हैं अगर आपको जीवन में आगे बढ़ने में कोई परेशानी आ रही है, कठिनाईयां आ रही है लगता है कि सब कुछ रुकसा गया है तो इन्हें नहाने के पानी में डाल कर नहाए तुलसी की जड़ की मिट्टी बहुत प्रभावी होती है नहाने के पानी में केवल इस मिट्टी को डाल कर स्नान करेंगे तब भी आपके जीवन से बहुत सारे दोश समाप्त हो जाएंगे आपके जीवन में बरकत आएगी आपको आगे बढ़ने से कोई ताकत रोक नहीं पाएगी दोस्तों, तुलसी की जड़ की मिट्टी का तिलक लगाने से हर क्षेतर में आपको सफलता मिलनी शुरू हो जाती है इससे आपकी सम्मोहन शक्ती बढ़ती है लोग मोहित हो जाते हैं, आपसे प्रभावित हो जाते हैं ऐसा तिलक लगाने से आपका दुरभाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा दोस्तों, हर रोज तुलसी का पत्ता हमें खाना चाहिए जो व्यक्ति ऐसा करता है, उसको पूरे जीवन भर सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार ऐसी बीमारियां नहीं होती परन्तु इसे निरंतर करते रहे, बीच में छोड़े नहीं जिन लोगों को मौसम बदलते ही सर्दी जुकाम हो जाता है, बुखार आ जाता है मौसम बदलते ही तबियत खराब होनी शुरू हो जाती है ऐसे लोगों को और कोई उप्चार लेने की आवश्यक्ता ही नहीं है अगर आप अपनी रोग प्रतिरोधक शमता बढ़ाना चाहते हैं तो बस हर रोज एक तुलसी का पत्ता खाना शुरू कर दे ध्यान रखें, रविवार को तुलसी के पत्ते कभी भी तोड़े नहीं जाते तो एक दिन पहले शनिवार के दिन दो पत्ते तोड़ के रखें ताकि रविवार दिन आपको पत्ता तोड़ना ना पढ़ें दोस्तों वैसे अमावस्या, पूर्णिमा और एका दशी के दिन तुलसी के पत्ते नहीं तोड़े जाते और बिना सनान किये हुए तुलसी को तोड़ कर जो मानव पूजा करता है वह अपराधी होता है उसकी की हुई पूजा निश्फल हो जाती है इसका और एक चमतकारी फाइदा बताते हैं अगर आप निर्धारित संख्या में छे महीने तक तुलसी के पत्ते खाते हैं निर्धारित संख्या मतलब अगर आप चार की संख्या में खा रहे हैं तो रोज चार पत्ते ही खाने हैं और अगर आप पांच की संख्या में खा रहे हैं हमने पौरानिक कथाओं में सुना है कि हनुमान जी महराज हवा में उड़कर कही भी आ जा सकते थे। द्रोनागिरी परवत को अपने हाथों पर उठा लाए। ये सब अश्ट सिध्यों के कारण ही संभव हुआ था, जो उन्हें प्राप्त थी। किसी भी असंभव कार्य को संभव बनाना इन सिध्यों की मदद से हो सकता है। संसार में अनेक गुणी आत्मा है, जिन्हें कई तरह की सिध्यां प्राप्त है। तो अगर आप निर्धारित संख्या में 6 महीने तक तुलसी दल खाते हैं, तो आपको इन अश्ट सिध्यों की प्राप्ती होगी, जिससे व्यक्ति असंभव कार्य को संभव कर सकता है। जरा सोचिए, इस तरह के विशेश प्रयोग के द्वारा आप अपनी जिंदगी किस तरह बदल कर रख सकते हैं। हम इन्हें इसलिए बता रहे हैं, ताकि आपका जीवन अत्यंत सुखमय हो जाए, तो दोस्तों तुलसी के पत्ते खाना शुरू कर दें। इस से शरीर रोग मुक्त रहता है। जो लोग रोगों से मुक्त रहना चाहते हैं, वे तुलसी के पत्तों का रोजाना नियमित सेवन करें। चलिए, अब जानते हैं तुलसी के और कुछ विशेश फायदे। किसी की हाय बद्दुआ कभी भी आपको ना लगे, तो आपको तुलसी के पौधे की एक सूखी जड़ लेनी है। उसे चांदी के तावीज में रखकर, लाल रंग के धागे में डालकर आपको गले में पहनना है। कभी भी आपको भूत प्रेद बाधा नजर दोश नहीं ल किसी घर में लेकर रखें। फिर रात में सोने से पहले इसे अपने माथे पर लगाएं। सारा दुश प्रभाव दूर हो जाएगा। नित्य ऐसा करने से आपको कभी भी भूत प्रेद बाधा नहीं सताएगी। बढ़े से बढ़े संकट परिशानिया करजे का बोज तक दूर हो जाएगा। आपको एक हफते में ही इसके परिणाम मिलने शुरू हो जाएंगे और एक महीने में पूरे तरीके से आप संकट मुक्त हो जाएंगे। इसमें से कोई भी उपाय आप करें और पूरे विश्व बार को तुलसी में कच्चा दूध हर्पित करें। मिठाई का भोग लगाएं। भोग लगाने के बाद बचा हुआ प्रसाद किसी सुहागिन को दान कर दें। ऐसा करने से बिजनिस में लाब के योग बनने लगेंगे। दोस्तों आपके घर में जो तुलसी पौधा लगा बशर्ते आप उसकी अच्छे से देख भाल करें। नियमित पूजन करें। तुलसी का पौधा अगर आप पश्चिम दिशा में रखते हैं तो घर में सुख, शान्ती और वैभव का वास होता है। अगर पूर्व की तरफ रखते हैं तो निरोग माया प्राप्त होती है और इससे शत्रू नाश हो जाता है। हर शत्रू का मतलब कि आपके घर में दुख, तकलीफ, परेशानी ऐसे शत्रू जो आने वाले होंगे उन्हें तुलसी मया नश्ट कर देती है। परंतु अगर आप दक्षन दिशा की तरफ तुलसी के पौधे को रखते हैं तो इससे संप पूर्ण घर बरबाद हो जाता है। आपने जरूर देखा होगा कुछ लोगों के घर में तुलसी का पौधा लगा रहता है। परंतु ऐसे व्यक्ति दरिद्र ही रहते हैं। दरिद्रता का एक कारण यह भी हो सकता है कि वह तुलसी के पौधों को दक्षनी दिशा में रख जहां भी तुलसी का पौधा रखा जाता है वहां के आसपास हमेशा साफ सफाई होनी चाहिए। दोस्तों इसी के साथ तुलसी से जुड़े कुछ चमतकारी उपाए जिन्हें आप अपनी सुविधा के अनुसार जरूर करें। तुलसी की पत्तियां जब सूख जाए तो आ मा लक्षमी की कृपा प्राप्त करने के लिए लाल रंग के कपड़े में तुलसी की सूखी पत्तियों को बांध कर उस स्थान पर रखते जहां आप अपना धन रखते। ऐसा करने से मा लक्षमी की कृपा बनी रहती है। व्यक्ति को आर्थिक समस्याओं से जूजना नहीं पड़ता है। व्यक्ति की आर्थिक उन्नती होती है। धन्यवाद।